आइंस्टाइन सांखेकी के विशे में MSC भौत की पढ़ने वाले सभी छातर जानते हैं इस सांखेकी का विकास भारत के जाने माने व्याज्ञानेग सतिंद्र नात बोस ने किया था उनके साथ आइंस्टाइन का नाम जुड़ा था वैसे तो बोस ने आइंस्टाइन के साथ कभी काम नहीं किया लेकिन बोस उनको सदैव अपना गुरु मानते थे क्योंकि उन्होंने अपना सांखेकी से संबंधित शोध पत्र सबसे पहले विश्व प्रसिद्ध वैज्यानेक आइंस्टाइन के पास ही भेजा था बोस का जन्व कलकत्ता में एक जन्वरी 1894 को हुआ था उनके पिता सुरेंद्रनात बोस भारत के रेलवे विभाग में अधिकारी थे सतिंद्रनात बोस अपनी कक्षा में सतेव प्रथम आते थे वे इतने प्रतिभाशाली चातर थे कि उन्हें एक बार एक पेपर में सौ में से 110 अंक मिले जी हाँ यह गनित का पेपर था और उन्होंने इस प्रश्म पत्र में पूछे गए प्रश्नों को एक से अधिक तरीके से हल किया था उनकी इस अभूतपूर प्रतिभा को देखकर एक अध्यापक ने यह भविश्रिवानी की थी कि यह बालक एक दिन महान गनितग्य बनेगा सन 1915 में उन्होंने पूरे कलकत्ता विश्विद्याले में प्रथम स्थान ग्रहन किया था सन 1916 में MSI करने के बाद वो धाका विश्विद्याले के भौतकी के अध्यापक हो गए उन दिनों प्रथम विश्वियुद जोरो पर चल रहा था इसलिए यूरोप में किये जारे अनुसंधान के सामाचार बाहर नहीं पहुँश पाते थे सतेन नात बोस देवेंद्र मोहन बोस को पत्र लिखकर अनुसंधानों के विशे में जानकारी प्राप्त करते रहते थे सन 1923 में रीडर बनने के बाद बोस ने एक शोध पत्र लिखा जिसे उन्होंने एक ब्रिटिश पत्रिका में छपने के लिए भी भेजा इस शोध को पत्रिका ने अस्विकार कर दिया यहीं से बोस का मशहूर होने का इतिहास शुरू हो गया शोध पत्र के अस्विकार होने पर यह विचलित नहीं हुए बलकि उन्होंने शोध पत्र को आइंस्टैन को भीचा आइंस्टाइन ने इस पत्र को जर्मन में अनुवाद करके जीतफर फिजिक नामक पत्र का में प्रकाशित करवाया आइंस्टाइन ने बोस को स्वेम एक पत्र लिखा कि तुम्हारा कारे गनित के शेत्र में एक महतुपूर्ण कारे है इसके बाद बोस का नाम आइंस्टाइन के साथ बोस आइंस्टाइन सांखेकी के रूप में हमेशा के लिए जुड़ गया बोस ने माडम क्यूरी के साथ कारिक भी किया पेरिस से बरलिन गए वहां उनका आइंस्टाइन ने भगवे स्वागत किया सन 1945 में विधा का छोड़कर कलकत्ता विश्विद्याले में प्रोफेसर बन गया सन 1856 में अवकाश ग्रहन करने के बाद उन्हें विश्व भारती विश्विद्याले का उपकुलपती बनाया गया सन 1958 में उन्हें रॉयल सोसाइटी का फेलो बनाया गया इसी वर्ष उन्हें भारत सरकार ने पद्म विभूशन से सम्मानित भी किया और राष्ट्रे प्रोफेसर बनाया। प्रिधा वस्ता में वो साधों जैसे भगवे रंग के कपड़े पहनने लगे थे। इस उम्र में भी वे देश के व्यग्यानिकों से विचारों का आदान प्रदान किया करते थे। इस उम्र में भी वे देश के अनेक संस्थानों का दौरा करते रहते थे। विज्यान के सेवा करते हुए सन 1974 में इस महान व्यग्यानिकी मृत्ति हो गई। दोस्तों आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक या शेर करना ना भूल इस तरह की तमाम रोचक और दिल्चस्प कहानियों के लिए हमारे चानल हिस्टॉरिकन इंडियन्स को सब्स्राइब करें और बेल आइकन को टाक करें ताकि आप हर अपडेट पर बने रहें